नई राष्टिय शिख्षा निति को लागू किया, वो भी कोरोना काल में, स्पेस सेक्टर को सभी के लिए खोल दिया गया, वो भी कोरोना काल में, देश के सभी गाओं को ब्राट्बेंड से जोड़ने का अभ्यान शुरू हुआ, वो भी कोरोना काल में, नेशनल डिजिटल ह विशन शुरूआ वो भी कोरोना काल में गाओं की जमीन और गड़ के लिए प्रापर्टी कार देने वाली स्कीम स्वामित्व योजना ये भी तो कोरोना काल में शुरू हुई पिछले साथ आठ महिने कोरोना की मुश्किलों के बावजूद हम भारत के लोग देश के लिए ज स्वास्यों का यही सामर्थ आत्म निर्भर भारत का संकल पर भी पूरा करके रहेगा साथियों भारत के लोग तंत्र में डगर डगर पर परिपक्पता के दर्शन होते हैं हमारे लोग तंत्र हर्स पल नए आयमों को चुमता है नए संभावनों को खोजता है फलता है फुलता है खिलता है यह हमारे लोक तंत्र के विशेता है भारत की युवापिडी लोक तंत्र के प्रती सच्ची निश्चा और सद्धा रखती है मजबूत लोक तंत्र में ही देश के नवजवान को आउसन रजर आते हैं और अपने अधिकारों की रक्षा के प्रती वो ज़्यादा आस्वस्त रहता है लेकिन दुर्भागे से कश्मीर से कन्या कुमारी तक परिवारवादी पर्टियों परिवार की पर्टियों इसका जो जाल नजर आ रहा है ज़रा नजर कीजिए कश्मीर से कन्या कुमारी तक फैमिली पर्टियां ये पार्टियों का जाल लोग तंत्र के लिए खत्रा बनता जा रहा है और ये बात देश का युवा बली भाती जानता है परिवार की पार्टियां या परिवार बादी पार्टियां लोग तंत्र के लिए सबसे बड़ा खत्रा है दुर्भाग्य से देश की एक राष्टिय सर की पार्टी अनेक दसकों तक देश में नित्रुत्व करने वाली पार्टी वो भी एक परिवार के चुंगाल में फस गई है परिवार की पार्टी बनके रह गई है ऐसे में भार्टीय जनता पार्टी का दाईत्व और बढ़ जाता है हमें अपनी पार्टी में बीतर के लोक्तंत्र को मजबूत बनाए रखना है हमें अपनी पार्टी को जीवन्त लोक्तंत्र का जीता जाकता उदान बनाना है और तबी तो देश का प्रधान मंत्री मंच से कह सकता है नड़ा जी आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ यही तो पार्टी के लोक्तंत्र की ताकत है पार्टी हर कायर करता और हर नागरिक के लिए आउसरों का एक बहतरीन मंच बने जहां प्रतिभा के साथ जाय हो और परिश्रम को पुरस्कार मिले मैं देश के युवाओं को जिनके दिल में राष्ट्रहित सर्वोपरी है जिन में लोक्तंत्र के लिए प्रतिभत्ता है ऐसे युवाओं को निमंत्रित करता हूँ देश के युवाओं से मेरा आवार है वो आगे आएं और बीजे पी के माद्यम से देश की सेवा में जुड़ जाएं अपने सपनों को साकार करने के लिए अपने संक्ल्पों को सिद्ध करने के लिए कमल को हाथ में लेकर चल पड़े चरहिवेती चरहिवेती का मंत्र लेकर के चल पड़े हैं साथियों देश में हो रहे हैं इन प्रयासों के बीच भाजबा का कार करता होने के नाते में भाजबा के अपने कार करते असाथियों की मैनत देखकर भी मन भाग खुछ होता है प्रसंन होता है जी आज भाजबा का विस्तार हो रहा है इसकी वज़़ भाजबा के प्रते कार करता का तब त्याग और तपस्या है और सफलता के इंशमा में हमें याद रखना है कि हमारा दायित्व भारत के जन जन के प्रती है जीत का उन्माद नहीं हार का अवसाद नहीं यही हमारी परिपाटी रही है और यही हमारी पाटी के विकाद का मंत्र रहा है बेश का आशिरवाद हमारे साथ है इस आशिरवाद को हमें अपना दाईत्वप पूरा करके निभाना ही हमारी जिम्यवारी है राष्ट निर्मान का आत्म निर्भर भारत के निर्मान का हमारा मिशन अनवरत जारी है समाज में अंतिन पाइदान पर बैठे बेखती के जीवन को हम कैसे आगे बढ़ाएं हमारे प्रयास इसी एक निश्ट लक्ष के लिए होने चाहिए साथियों जो लोग लोग तंत्रिक तरीके से हमारा मुकाबला नहीं कर पा रहे है हमें चुनोती नहीं दे पा रहे है ऐसे कुछ लोगों ने रास्ता अपनाया है भारत के कारकरताओं के हत्या करने का देश के कुछ हिस्सों में उनको लगता है कि भारती जनता पार्टी के कारकरताओं को मौत के घाट उतार करके वे अपने मन सुबे पूरे कर लेंगे मैं उन सबसे आगर पुर्वक समझाने का प्रयास भी करता हूँ मुझे चेतामनी लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो काम जनता जनारदन करेगी जनाव आते हैं जाते हैं जय प्राइजे होता रहता है कभी ये बैठेगा कभी वो बैठेगा लेकिन ये मौत का खेल लोग तंत्र में कभी नहीं चल सकता है और मौत का खेल खेल करके कोई मत नहीं पा सकता है ये जरा दिवार पर लिखे हुए शब्द पढ़ लेना और इसले मेरे साथियों हम लोग तंत्र को समर पीथ है देश ने हम पर जो फरोसा रखा है उस भरेशों को पूर्णा करने के लिए हम प्रतिबत है हमारी तरफ से हमारे इरादों पर कोई शक नहीं कर सकता हूँ हमारे प्रयासों के प्रतिए कभी कोई निराश नहीं होता है हम प्रयास करते रहेंगे अभिरत करते रहेंगे जनता जनारदन के लिए करेंगे माभारती के एक एक संतान के लिए करेंगे और ये जो चुनाओं में आशिरवाद मिलते हैं ये आशिरवाद हमें अधिक काम करने की ताकत देते हैं अधिक काम करने की उर्जा देते हैं अधिक काम करने की प्रिनना देते हैं और उसी आशिरवाद को ले करके मैं जनता जनारदन के चर्णों में अपना शीच जुका करके उनके सपनों को फूरा करने के लिए प्रयास में कोई कमी नहीं रखेंगे फिर विश्वाद दिलाना चाहता हूँ मैं फिर एक बार देश के सभी मतदाउता हूँ को और मैं भारतिय जनता पाची को भी धन्यवाद करता हूँ क्योंकि हमारे नड़ा जी ने इस कारकम को विजयोत सभ के बजाए दन्यवाद का कारकम बनाया इसलिए मैं विशेशुव से बजाई देता हूँ क्योंकि हम जनता जनान के रणी है इसलिए हम उनको बिजना दन्यवाद करे उतना कम है साथियों दिपावली एक प्रकारते दरवाजे पर दस्तक दे ही रही है खूप दुन्दाम से मनाईए अपना ध्यान रखिए और अपनों का भी ध्यान रखिए कोरोना से भी सतर्क रहिए और एक बार हम भाजपावाले सिर्फ करें ऐसा नहीं देश का हर व्यक्ति करें और एक दिवाली के लिए नहीं आने वाले हर समय के लिए अब हमारा मंत्र है भोकल फोर वोकल फॉर ये गुन्जना चाहिए हमें लोकल चीजों पर हमारे लोगों का जिसमे पसीना है जिसमें हमारे देश की मिट्टी की सुगंद है जिसमें हमारे देश के नवजवान की टालेंट है जिसमें हमारे देश के उजबल भविश्य के सपने है ऐसी हर भारत में बनी हुई चीज इस पर हम आगरे ही बनें लोकल के लिए आगरे ही बने है देखिए देश में दुनिया के कोई देश कोई हमें दमा नहीं पाएगा दोस्तों मान के चलिए मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद के आला iасक देश के करोड और कारगता के ओर से मानिप्रदार मंती जी का तालियों के जारा हम सब आभार ब्यक्तर करते हैं मारी रास्ती अज्ज्ड जी का आभार मारी करा मंत्रि जी का आभार मारी नितिन गड़करी जी कआभार सभी प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने धन्यवाद बिहार का यह जो कारेकरम रखा गया था पार्टी मुख्याले में अपने कारेकरताओं को बीजेपी वर्कर्स को संबोधित किया और कई बातों पर उन्होंने बात की उन्होंने ये बताया कैसे कोरोना काल में चुनाव कराना और जीतना दोनों ये बड़ी चुनावतियां थी और इसके अलावा उन्होंने आज एक बार परिवारबाद की राजनीती की बात किये और कहा कि कैसे चुछ यह देश की राजनीती के लिए और देश की लोकतंतर के लिए एक बड़ा खत्रा है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने नितीश कुमार का नाम लिया और कहा कि नितीश कुमार के नितित में अब बिहार अगले पांच बर्श और तरक्की करेगा और उनकी सरकार लोगों के भलाई के लिए काम करेगी प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने भी कहा कि ये साइलेंट वोटर की जो चर्चा बार बार चल रही है उसका खुलासा अच खुद उन्होंने किया कि सालेंट वोटर जो कि उन्हें आशिरवाद देता है उनके पार्टी को आशिरवाद देता है वो दरसल देश की महिला शक्ति है दिल्ली में बीजेपी कारेयाले में हुए इस कारेकरम में प्रथान मंतरी नरेंदर मोदी ने अपने कारेकरताओं को समोधित किया और दो बातें गई पहला उन्होंने परिबारवाद पर निशाना लगाया और दूसरा लिफ्ट पार्टी इसको वार्णिंग दी देश में परिबारवादी पार्टीयों को देश के लोगतंत्र के लिए खत्रा बताया प्रशान मंत्री मोदी ने पर्श्री मंगाल में बीजेपे कारेकरताओं की हत्या के मामले पर भी आज बोला मजबूत लोगतंत्र में ही देश के नवजवान को आउसन रज़र आते हैं और अपने अधिकारों की रक्षा के परती वो जादा आस्वस्त रहता है लेकिन दुर्भागे से कश्मीर से कन्या कुमारी तक परिवारवादी पर्टियों परिवार की पर्टियों इसका जो जान नजर आ रहा है जान नजर कीजिए कश्मीर से कन्या कुमारी तक फैमिली पर्टियां यह पार्टियों का जाल लोग तंत्र के लिए खत्रा बनता जा रहा है और ये बात देश का युवा बली भाती जानता है परिवार की पार्टिय के लिए सबसे बड़ा खत्रा है दुर्भाग्य से देश की एक राष्टिय सर की पार्टी अनेक दसकों तक देश में नित्रुत्र करने वाली पार्टी वो भी एक परिवार के चुंगाल में पस गई है परिवार की पार्टी बनके रह गई है ऐसे में भार्टीय जनता पार्टी का दाईत्व और बढ़ जाता है हमें अपनी पार्टी में बीतर के लोक्तंत्र को मजबूत बनाए रखना है हमें अपनी पार्टी को जीवन्त लोक्तंत्र का जीता जाकता उदान बनाना है और तबी तो देश का प्रधान मंत्री मंच से कह सकता है नड़ा जी आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ यही तो पार्टी के लोगतंत्र की ताकत है पार्टी हर कायर करता और हर नागरिक के लिए आउसरों का एक बहतरीन मंच बने जहां प्रतिभा के साथ जाय हो और परिश्रम को पुरस्कार मिले मैं देश के युवाओं को जिनके दिल में राष्ट्रहीत सर्वोपरी है जिन में लोगतंत्र के लिए प्रतिबटता है ऐसे युवाओं को निमंत्रित करता हूँ प्रतान मंत्री के आज के इस बाष्टन का पूरा विश्क्लेशन होगा बिहार के चुनाव के नजरिये से भी और आने वाले चुनाव के नजरिये से भी लेकिन फिल्हाल एक चोटा सा प्रेक